Hello student, I am Anita Rao from TILAK BHARATI SCHOOL Raipur. आज हम लोग क्लास 8 का हिंदी पढ़ेंगे जिसका शीर्षक है didi Ki diary, जो संकलित है। संजू, जिसे डायरी लिखने का शौक रहता है पर मगर लिख नहीं पाती। वह चाहती है कि उसके रोजमर्रा में जो भी कार्य कर रही है उसे डायरी में लिखे, क्योंकि वह देखती है कि उसकी दीदी रोज डायरी में कुछ ना कुछ लिखती है। लेकिन संजू को डायरी लिखना बहुत ही कठिन लगता है, अतः वह अपनी दीदी से सहयोग मांगती है। उसकी दीदी उसका मनोबल बढ़ाने के लिए उससे कहती है कि जो प्रतिदिन हम कार्य करते हैं उसे डायरी में लिखना चाहिए। संजू मान जाती है और डायरी लिखती, लिखने का प्रयास करती है, लेकिन वह चाहती है कि डायरी लिखने से पहले अपनी दीदी की डायरी को एक बार जरूर देखें। अतः वह अपनी दीदी से डायरी मांगती है, पर दीदी थोड़ा संकुचाते हुए लेकिन अपनी संजू को वह डायरी दे देती है। संजू डायरी पढ़ती है और समझ जाती है कि डायरी किस प्रकार लिखा जाता है। डायरी लिखने से हमारी रोजमर्रा की क्रिया कलापों की जानकारी प्राप्त होती है। कभी यह इतिहास की महत्वपूर्ण जानकारी भी बन जाती है। डायरी लिखने से हमें जो भी गलतियां हैं उसके बारे में पता चलता है, जिससे हम दोबारा गलती ना कर सकें। डायरी लिखने से समय का सदुपयोग होता है और समय का बेहतर और अच्छा उपयोग कर हम अच्छे इंसान बन सकते हैं। अपने कार्यों को हम समय पर कर सकते हैं और समाज के लिए एक प्रेरणा स्रोत बन सकते हैं। अतः हम सभी को डायरी लिखना चाहिए। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। नेक्स्ट चैप्टर में फिर मिलेंगे।